हालो गाईज मैं हूँ माईश आप देखर असिस्टेक बनाओ फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत सबागत है तो गाईज अगर आप 20,000 के प्राइस बजट के आसपास एक नया 5G स्मार्टफोन देखते हैं और अगर सॉफ्टवेर अच्छा देखने को मिलता है तो वहाँ पर आपको हाडवेर अच्छा देखने को नहीं मिलता बड़ इन सबके बाउजूद एक स्मार्टफोन ब्रेंड ऐसा भी है जहां पर आपको हाडवेर भी काफी अच्छा देखने को मिलता है और software भी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है और एक इंटू recently brand काफी अच्छा खाम कर रहा है जी आ मैं बात कर रहा हूँ Motorola brand की और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी brand की तरफ से आने वाले एक upcoming smartphone के बारे में जो बहुत दिया आपको इंडिया में देखने को मिलेगा क्योंकि Motorola ने European market में जितने भी smartphone launch किये सेम स्मार्टफोन आपको इंडिया में भी देखने को मिले MotoGuy जो G82 है recently European market में Motorola ने launch किया है इससे पहले 12 में को भी Motorola S30 जो की European market में लाँच वा था वो भी आपको देखने को मिला था तो ये भी device जो है आपको for sure इंडिया में देखने को मिलेगा अब इस phone में आपको ऐसे क्या खास feature देखने को मिलते है जिनकी वज़ेसे आपको इस smartphone का वेट करना चाहिए तो आज की इस यूडियो में इनी खास features के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं इसके build और design के साथ में तो guys देखो design देखने में वही typical Motorola smartphone जैसा ही होगा ऐसा कुछ आपको नया देखने को नहीं मिलेगा वही polygarbert वाला material यूज करेंगे लेकिन अच्छी चीज बताए क्या है पहले Motorola के जो phone होते थे वो थोड़े से bulky tap के होते थे लेकिन अभी recently Motorola इनके form factor के उपर काफी अच्छे से गाम कर रहा है और सेम चीज यहाँ पर भी देखने को मिलेगी अगर मैं बात करूँ डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 6.6 इंचिस का फुल HD प्लस P OLED डिस्प्ले देखने को मिलता है 120Hz के fast refresh rate के साथ अब जो G71 था वहाँ पर आपको 60Hz का OLED पैनल देखने को मिलता था बढ़ यहाँ पर आपको 120Hz का देखने को मिलेगा इसके लाब screen to body ratio की अगर मैं बात करूँ तो 91% के गरीब देखने को मिलेगा तो बीजल्स वगरे भी आपको कम देखने को मिलेगे अब रही बाद display quality की तो हम सब यह जानते की Motorola की जो display quality है वो काफी अच्छी देखने को मिलती है बट यह जो device होगा यहाँ पर आपको dual stereo speakers देखने को मिलेगे Dolby Atmos का support भी होगा और 3.5 mm का जो audio jack है वो भी आपको देखने को मिलेगा रही बात processor की तो वहाँ पर कोई changes नहीं है पहले G71 में आपको snapdragon का 695 देखने को मिलता था same processor आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा अब यह processor जो है काफी अच्छा chipset है बहुत सारे smartphone में already use हो चुगा है एक stable optimized chipset है तो अच्छी काजी performance आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी पीची की तरफ आपको triple camera sensor ही देखने को मिलेगे बट वहाँ पर इस बार आपको main sensor के अंदर OS का support देखने को मिलेगा मतलि यहाँ पर जो main sensor होगा 50 megapixel का वो most probably यहाँ पर Sony IMX 766 वाला sensor हो सकता है इसके लावा 8 megapixel का ultra wide angle lens होगा और 2 megapixel का depth sensor front camera 16 megapixel का होगा तो एक अच्छा camera आप यहाँ पर expect कर सकते हैं अब कितना अच्छा कर सकते हैं वो तो review के बाद ही पता चलेगा अभी उसके बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं लेकिन software को लेकर आपका जो experience होगा वो यहाँ पर काफी तगड़ा देखने को मिलेगा क्योंकि यह device जो है out of the box Android 12 के साथ में आएगा और Motorola आपने stock Android experience के लिए जाना जाता है यह चीज़ आप जानते ही है software में stock Android का होना भी काफी बड़ी बात यहाँ पर हो जाती है क्योंकि अभी currently market को देखे तो मुझे नहीं लगता कि इस price के अंदर कोई भी ऐसा smartphone होगा जो आपको stock Android offer करता है तो यह चीज़ यहाँ पर definitely एक plus point है जिन लोगों को stock Android थोड़ा ज्यादा पसंद है एक clean और add-free UI आप यहाँ पर use कर सकते हो अगर बात करें बैटरी की तो यहाँ पर भी काफी अच्छा काम किया है 5000 mAh की बैटरी आपको देखने को मिलती है जहाँ पर आपको 30W की fast charging का support मिल जाएगा तो बैटरी बैकप दी इस phone के साथ में आपको अच्छा खसा देखने को मिलेगा अब कुछ other features के अगर बात कर लेते हैं like RAM और storage के अगर मैं बात करूँ तो LPDDR4X RAM देखने को मिलेगी और जो storage टाइप है वो आपको UFS 2.2 का देखने को मिलेगा और एक चीज़ और यहाँ पर अच्छी है कि आप यहाँ पर memory को जो है मैं आपको बता दू के जो European market में G82 5G launch हुआ था उसका price था 329 EUR मतलब Indian currency में अगर उसको convert करें तो हो गया लगबग 26,000 के आसपास अब यहाँ पर जो previous launches हैं उनके price point को अगर हम compare करें तो जो G82 smartphone होगा इंडिया के अंदर उसका price point base variant जो की 6 128 GB होगा लगबग 21,000 के आसपास हो सकता है और जो 128 GB उसका price 2,000 EUR पर जादा हो जाएगा तो overall अगर यह price point रहता है तो भी यह device एक काफी अच्छा option हमारे लिए हो सकता है तो definitely आप इसका wait कर सकते हैं अब अगर बात करें launch date की तो देखो फिलाल के लिए तो ऐसा कुछ confirm नहीं हुआ कि motorolize phone को कब launch करेगा पर बहुत ज्यादा chance है कि इस month के last तक या फिर जून के first week तक यह device आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है तो यह थी कुछ information motorolize G82 5G smartphone को लेगर आप मुझे नीचे comment section में बताओ कि आपको इफोन कैसा लगा क्या आप इसे smartphone का wait कर रहे है पागि आपके according जो price point है वो क्या होना चीए नीचे comments में जरूर से बताना फिलाल के लिए वीडियो के अंदर बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया थे वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं गिया है तो जल्दी से चैनल को subscribe करके बेल आइक रों को भी प्रेस कर देना बेरेस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत जैनवाद I see you guys in the next video